नमस्कार दोस्तों, आज एक स्पेशल टॉपिक लेकर के, एकदम अलग टॉपिक लेकर के मैं आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूँ। बहुत दिनों से मैं कहीं पढ़ रहा था, कहीं सोच रहा था कि कुछ ये जो कोहिनूर हीरा है इसकी क्या कहानी है, कोहिनूर हीरा कहाँ से निकला, किसके किसके हाथों में गया, भारत से ये ब्रिटेन कैसे पहुँच गया और क्या ब्रिटेन से दोबारा भारत आया या भविष्य में आने की कोई उम्मीद है। तो कोहिनूर हीरा जो है ये अब तक का एक सबसे बड़ा सिंगल डायमंड है। इसको तेलंगाना के वारंगल राजधानी थी उस समय, और उस समय वहाँ का जो राजा था वो प्रताप रुद्रदेव था। उसके समय में वहाँ पर ये गोलकुंडा की खान से ये कोहिनूर हीरा निकाला गया था। ये जो कोहिनूर हीरा निकाला गया था ये 105 रत, कैरेट का था। सो इसकी जो शुद्धता नापी जाती है, इसका जो वज़न नापा जाता है वो कैरेट में नापा जाता है। और इस ये जो है ये 320 रत्ती के आसपास था। 105 कैरेट जो है वो लगभग 320 कैरेट के आसपास था। और ऐसा माना जाता था कि इसका जो मूल्य था वो इतना मूल्य, इतना अधिक मूल्य था कि इससे पूरे दुनिया के लोगों को इसको बेच करके खाना खिलाया जा सकता था, भोजन कराया जा सकता था। तो ये जो कोहिनूर हीरा था ये गोलकुंडा की खान से निकला था और ये प्रताप रुद्रदेव के पास में था। भारत में तेलंगाना के राजधानी वारंगल थी, वहाँ के जो राजा थे प्रताप रुद्रदेव, उनके पास ये हीरा कोहिनूर हीरा था। लेकिन आपको इतिहास में पता होगा कि अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण अभियान के लिए मलिक काफूर को भेजा था। 1305 ईस्वी में उसने दक्षिण विजय के लिए मलिक काफूर को भेजा था और मलिक काफूर ने दक्षिण में सफलता भी पाई थी। तो ये हीरा जो है प्रताप रुद्रदेव से मलिक काफूर को प्राप्त हो गया और मलिक काफूर जब वापस लौट करके दिल्ली आता है, उत्तर में आता है, तो इसने 1310 ईस्वी में यह हीरा अलाउद्दीन खिलजी को देता है। यानी कि प्रताप रुद्रदेव से यह हीरा मलिक काफूर के पास आता है और मलिक काफूर के बाद यह हीरा किसके पास चला जाता है? अलाउद्दीन खिलजी के पास चला जाता है। अलाउद्दीन खिलजी के पास काफ़ी समय तक ये हीरा रहता है। पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद कोई घटना घटती है और यह हीरा चला जाता है विक्रमाजीत सिंह के पास। विक्रमाजीत सिंह के पास चला जाता है। विक्रमाजीत सिंह से यह हीरा पहुंचता है हुमायूं के पास, यानी कि हीरा लगातार चल रहा है। सबसे पहले यह हीरा गोलकुंडा की खान से निकला। गोलकुंडा की खान से निकलने के बाद वहाँ के राजा प्रताप रुद्रदेव उनके पास था, उनसे मलिक काफूर को प्राप्त होता है। मलिक काफूर इसको गिफ्ट करता है किसको? अलाउद्दीन खिलजी को। अलाउद्दीन खिलजी के पास काफ़ी समय तक यह हीरा रहने के बाद ये विक्रमाजीत सिंह के पास चला जाता है। विक्रमाजीत सिंह से यह हीरा चला जाता है हुमायूं के पास, यानी कि दक्षिण से उत्तर में आता है। हुमायूं तक ये उत्तर भारत में ही एक कोहिनूर हीरा रहता है और हुमायूं के बाद ये दोबारा दक्षिण में चला जाता है। एक बार दोबारा ये हीरा दक्षिण शासक के पास चला जाता है। और मोहम्मद सैयद मीर जुमला, याद रखिएगा, ये हीरा मोहम्मद सैयद मीर जुमला के पास में पहुंच जाता है और वहां पर रहता है। मोहम्मद सैयद मीर जुमला से ये हीरा मुग़ल शासकों के पास लंबे समय तक रहता है और उनके ताज की शोभा बढ़ाता है। यानी कि कोहिनूर हीरा मुग़ल सम्राट जो थे वो अपने ताज में इसको लगाते थे, एकदम यहाँ पर चमकता हुआ ताज में, ताज के तरह इसको यूज़ करते थे। लेकिन मोहम्मद शाह के पास ये हीरा था और आपको पता होगा कि नादिर शाह भारत पर आक्रमण करता है और मोहम्मद शाह से ये हीरा वो छीन ले जाता है। यानी कि मोहम्मद शाह से हीरा कहाँ चला जाता है? नादिर शाह के पास चला जाता है। नादिर शाह से हीरा पहुंच जाता है अहमद शाह अब्दाली के पास। नादिर शाह से हीरा पहुंचता है अहमद शाह अब्दाली के पास। अहमद शाह अब्दाली के पास से यह हीरा पहुंच जाता है शाह शुजा के पास। शाह शुजा के पास पहुंचता है। शाह शुजा से यह हीरा पहुंचता है रणजीत सिंह के पास। महाराजा रणजीत सिंह, आपको पता होगा, मराठा साम्राज्य में रणजीत सिंह सेनापति थे और इन्होंने काफ़ी लड़ाइयाँ लड़ी थी। इनसे लोग काफ़ी डरते भी थे महाराजा रणजीत सिंह से। और रणजीत सिंह से यह हीरा चला जाता है दलीप सिंह, जो मराठा का सबसे अंतिम शासक माना जाता है। तो दलीप सिंह के पास चला जाता है। दलीप सिंह से यह हीरा पहुंच जाता है लॉर्ड डलहौजी के पास, आधुनिक भारत में आ जाता है। तो दलीप सिंह से ये हीरा पहुंचता है लॉर्ड डलहौजी के पास। लॉर्ड डलहौजी चूँकि ये ब्रिटेन के लिए काम करता है, महारानी के लिए काम करता है, तो यह सम्मान के रूप में क्या करता है, वह हीरा महारानी विक्टोरिया को उपहार के रूप में प्रदान कर देता है। महारानी विक्टोरिया के पास यह हीरा जाने के बाद इसको तीन टुकड़े कर दिए जाते हैं। इस हीरे के दो टुकड़े जो होते हैं वो महारानी के ताज, महारानी विक्टोरिया के ताज में लगा दिए जाते हैं और एक टुकड़ा जो है वो इसको म्यूज़ियम में, लंदन के म्यूज़ियम में इसको रखा गया है। भारत और पाकिस्तान लगातार इस हीरो को वापस अपने देश में लाने के लिए प्रयास कर रहे हैं। दोनों देश इसको दावा करते हैं। भारत कहता है कि ये हमारे यहाँ आ जाए, पाकिस्तान कहता है हमारे यहाँ आ जाए। काफ़ी लंबे समय से इस पर डिस्कस हो रही है। 2000 में आपको पता होगा कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री 2010 में 2010 में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री इंडिया आते हैं। उन्होंने यह हीरा वापस करने के लिए कुछ बात करते हैं। 2016 में भारत फिर से इसको दावा करता है कि ये हीरा आ, हमारे यहाँ आना चाहिए, लेकिन अभी तक यह हीरा भारत में नहीं आया है। लेकिन हम भारत लगातार प्रयास कर रहा है कि यह हीरा, कोहिनूर हीरा भारत आए, जो इस समय ब्रिटेन में है। गोलकुंडा की खान से होते हुए, रुद्र प्रताप देव से होते हुए, मलिक काफूर के पास, अलाउद्दीन खिलजी के पास, विक्रमाजीत सिंह के पास, उसके बाद हुमायूं के पास, हुमायूं के पास से होते हुए दक्षिण में चला जाता है, उसके बाद मोहम्मद सैयद मीर जुमला के पास, मीर जुमला के पास से चला जाता है आपका मुगल बादशाह के ताज में रहता है, फिर मोहम्मद शाह के पास, मोहम्मद शाह से नादिर शाह, नादिर शाह के बाद अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली के बाद शाह शुजा, शाह शुजा के बाद रणजीत सिंह, रणजीत सिंह के बाद दलीप सिंह, दलीप सिंह के बाद ये पहुंच जाता है आपका लॉर्ड डलहौजी के पास, लॉर्ड डलहौजी से ये महारानी विक्टोरिया के पास, और महारानी विक्टोरिया के पास से ये महारानी विक्टोरिया के ताज में दो टुकड़े और एक टुकड़ा जो है वो लंदन के म्यूजियम में रखा गया है। तो ये थी कोहिनूर की कहानी। धन्यवाद।